गुड इवनिंग एवरीवन। तो आज हम लोग दोबारा से Hamara Platform पे मौजूद हैं और आज हम लोग जो चैप्टर जो कि हमने लास्ट क्लास में स्टार्ट किया था यून, यूनिट्स एंड मेजरमेंट यानी मात्रक एवं मापन, उसका दूसरा पार्ट और जो आखिरी पार्ट है पहले चैप्टर का वो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे, ठीक है। और इसमें जैसे कि हमने लास्ट क्लास में भी बताया था कि जैसे जो भी क्वेश्चंस हमें प्रैक्टिस करना है C B T one, C B T two के अकॉर्डिंग, ओके, ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो सी बी टी वन है, उसके अकॉर्डिंग जो भी प्रैक्टिस हमें क्वेश्चंस करने हैं, जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो सारे टॉपिक्स को हम लोग बिल्कुल अच्छे से डिस्कस करेंगे, सारी चीज़ों को एक एक करके देखेंगे। और जो प्रीवियस ईयर यानी कि, अ, पहले के जो आरआरबी के जो एग्ज़ाम्स हैं, एएलपी के, टेक्नीशियन के, एनटीपीसी का, ग्रुप डी के, जो भी सारे एग्ज़ाम्स हैं उन सारों में इन सारे टॉपिक्स, मतलब आज जो भी हम लोग टॉपिक पढ़ेंगे उससे रिलेटेड जो भी प्रश्न पूछे गए हैं, जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उन सारे क्वेश्चंस को हम लोग आज अच्छे से डिस्कस करेंगे, ठीक है। और आज की क्लास बहुत ही इंटरेस्टिंग रहने वाली है, ठीक है। तो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स यानी आज हम लोग जो चैप्टर या जो टॉपिक कवर करने वाले हैं वो इसी चैप्टर का पार्ट है, यूनिट्स एंड मेजरमेंट का ही सब पार्ट हम लोग कह सकते हैं, ठीक है। तो जो यूनिट्स एंड मेजरमेंट्स है उसमें हमने पढ़ा था कि क्या-क्या इकाइयाँ होती हैं और उन इकाइयों को हम कैसे लिख सकते हैं एक इकाई को दूसरे इकाई में, ठीक है। हमने फंडामेंटल यूनिट्स के बारे में भी पढ़ा था, डिराइव्ड यूनिट्स के बारे में भी पढ़ा था, मतलब कौन सी मात्राएँ व्युत्पन्न है, कौन सी मात्राएँ व्युत्पन्न नहीं है, ठीक है, कौन सी मात्राएँ किन मात्राओं पर निर्भर करती हैं, ये सारी चीज़ें हमने पढ़ा था और उस पर बहुत सारे क्वेश्चंस को भी हमने देखा था, ठीक है। अब मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स हम लोग पढ़ेंगे, मतलब कि हम लोग इस टॉपिक में देखेंगे कि अलग-अलग चीज़ों को मापने के लिए, ठीक है, अलग-अलग चीज़ों को मेजर करने के लिए क्या अलग-अलग उपकरण जो हैं बने हुए हैं, ठीक है, और वो थोड़ी बहुत किस तरह से काम करते हैं, इस चीज़ों पे भी हम ध्यान ध्यान देंगे। और उनसे रिलेटेड, उनसे रिलेटेड कुछ कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि एग्जाम्स में पूछा जा सकता है, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं, उन चीज़ों को भी हम बहुत अच्छे से नोटिस करेंगे और उन पे भी प्रश्न करेंगे, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट में सबसे पहला जो चीज़ है वो है बैरोमीटर। बैरोमीटर या वायु दाब मापी। तो जैसा कि नाम है यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसा कि नाम आप यहाँ देख सकते हैं वायु दाब मापी, यानी वायु पे जो दाब, दाब यानी प्रेशर, तो वायु पे जो प्रेशर लग रहा है उस चीज को मेजर करता है ये इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। तो इनडायरेक्टली या जैसे नाम सजेस्ट कर रहा है वायु दाब मापी या बैरोमीटर हमारा क्या मेजर करता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ठीक है।
एटमॉस्फेरिक प्रेशर को ये मापता है, ये नापता है, ठीक है। अब देखिए, जैसा कि आप भी जानते हैं अलग अलग चीज़ों को, जैसे किसी चीज़, जैसे कि समय है, तो समय को नापने के लिए बहुत सारी चीज़ें, घड़ियां हैं, सनडायल है जो कि पूर्व ज़माने में यूज़ होता था, ठीक है, एटॉमिक क्लॉक्स है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं जिससे हम समय देख सकते हैं या समय का पता लगा सकते हैं। उसी प्रकार बैरोमीटर यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर, वायुमंडलीय दाब जिसको हम लोग बोलते हैं, उसको भी नापने के लिए, मापने के लिए अलग अलग इक्विपमेंट्स हैं, अलग अलग तरह के बैरोमीटर्स हैं, वो भी हम आइए देखते हैं कि करके। बट हम जो बेसिकली पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे मरकरी बैरोमीटर के बारे में, और उसका कारण ये है कि इन जो भी आ, बाकी के बैरोमीटर्स आप देख रहे हैं, जैसे एनेरॉयड बैरोमीटर हो गया या बैरोग्राफ हो गया, इन दोनों के कंपैरिजन में, इन दोनों की तुलना में मरकरी बैरोमीटर होता है वो सबसे ज़्यादा एक्यूरेट होता है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा एक्यूरेट इसलिए होता है क्योंकि क्योंकि इसमें जो उपकरण है, मतलब ये जो मेजरिंग इक्विपमेंट है, इसमें जो पदार्थ यानी जो मटेरियल यूज होता है वो होता है मरकरी, जिसको हम लोग एच जी से भी डिनोट करते हैं, ठीक है। यहाँ तक सब चीज़ क्लियर है। अब मरकरी की दो तीन खामियां, मतलब सॉरी प्रॉपर्टीज होते हैं जिसमें हमें ये देखना है कि आखिर मरकरी ही क्यों। ऑफ कोर्स मरकरी इतना सस्ता भी तो नहीं है, जैसे कि थर्मोमीटर्स में हमारे, ठीक है, जब हमें बुखार होता है तो हम लोग तुरंत थर्मोमीटर निकाल के अपने बॉडी का टेम्परेचर नापते हैं। तो इस केस में हमें ये देखना है कि जो भी इक्विपमेंट्स उसमें जैसे कि मरकरी यूज हो रहा है, तो आखिर मरकरी ही क्यों और क्यों करें, पानी हम लोग यूज कर सकते थे, पानी आ, हमारे पास रेडिली अवेलेबल है, ठीक है, तो मरकरी ही क्यों, जो कि थोड़ा बहुत कॉस्टली कॉस्टली मेटल है, कॉस्टली पदार्थ है, ठीक है। उसको देखने से पहले हम लोग देख लेते हैं कि मरकरी जो है, मरकरी बैरोमीटर, वो किस तरह से थोड़ा काम करता है। तो जैसे कि मान लेते हैं कि ये एक उल्टा ट्यूब है, ठीक है, और ये एक कंटेनर में रखा हुआ है, ठीक है, ये कंटेनर में रखा हुआ है, ये पूरा मरकरी भरा हुआ है, यहाँ भी पूरा मरकरी भरा हुआ है, सेम लिक्विड, ये जस्ट उल्टा करके रखा हुआ है, ठीक है। अब होता क्या है, अब हमें यहाँ ये देखना है कि अब जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं कि ये पोर्शन जो है, जैसे कि ये पोर्शन, ये पोर्शन क्या है, खुला हुआ है। तो जब ये पोर्शन खुला हुआ है तो ऑब्वियसली इसमें किस तरह का एटमॉस्फेयर एक्ट कर रहा होगा, तो एटमॉस्फेयर जब एक्ट कर रहा होगा तो उस पर एक तरह का दाब लगा रहा होगा, ठीक है, जिसे हम लोग बोलते हैं पी ए टी एम या वायुमंडलीय दाब से हम लोग इसे डिनोट करते हैं, ठीक है। तो जब वायुमंडलीय दाब से डिनोट कर रहे हैं तो ये इस पे कुछ दाब लगाएगा। अब जब ये दाब लगाएगा तो ऑब्वियसली ये जो लिक्विड है, ये जो पदार्थ है, जो मरकरी है, वो क्या होगा, अंदर की तरफ उठेगा। तो जितना अंदर की तरफ इस पे कुछ कुछ रीडिंग्स दिए रहते हैं, तो जितना ये अंदर की तरफ उठेगा, ठीक है, वो उतना रीडिंग हमें शो करता है। तो जनरली जो होता है वो होता है 760 एम एम एच जी, जो कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर जनरली हम लोग देखते हैं या नोटिस करते हैं इन जनरल, ठीक है। अब हम जैसे कि डिस्कस अभी कर रहे थे कि आखिरकार मरकरी ही क्यों यूज होता है, ठीक है, आखिर क्या कारण है कि हम लोग मरकरी का ही यूज करते हैं। पहली बात, सबसे पहला डेंसिटी यानी घनत्व। तो जो मरकरी का जो घनत्व है वो पानी की तुलना में 13.6 यानी लगभग जो मरकरी है वो 13.6 टाइम्स ज्यादा डेंसर है, ज्यादा घना है compare to, compare to water, ठीक है। अब इसके कारण क्या होता है कि जैसे कोई चीज ज्यादा घनी है तो उससे क्या होगा, उसका जो भी डेंसिटी है उसके टेम्परेचर के अकॉर्डिंग वेरी करेगा, ठीक है। अब जैसे दूसरा है ये कि यहाँ टेम्परेचर वेरिएशन, टेम्परेचर वेरिएशन मतलब इसमें होता क्या है कि जैसे कि कोई भी इक्विपमेंट, जैसे कि हम उसे हीट देते हैं, ठीक है, जैसे हमें मान लीजिए थर्मोमीटर है, हमारे थर्मोमीटर में भी मरकरी रहता है, तो जैसे ही हम उसे हीट कर रहे हैं तो क्या होगा, मरकरी का पारा चढ़ता है और अपने आप वो ठंडा होता है। तो जो ये गर्म होना यानी मरकरी का एक्सपैंड करना, फैलना और सिकुड़ना, सिकुड़ना यानी हम लोग वापस अपने पोजीशन पे जो उठ जाता है उसे वापस अपने पोजीशन पे लाने को कॉन्ट्रैक्शन एंड एक्सपेंशन कहते हैं। तो ये जो प्रक्रिया है ये बहुत ही स्टेबल प्रक्रिया होती है। ऐसा नहीं कि थोड़ा सा टेम्परेचर दिया और तुरंत बढ़ गया एकदम बहुत ज़्यादा, या तुरंत थोड़ा सा या थोड़ा सा भी टेम्परेचर हटाए तो तुरंत जाके गिर गया। तो ये चीज़ें नहीं होती हैं जिससे हमें एक्यूरेट मेजरमेंट बॉडी का मिलता है, इसलिए हम लोग इसका यूज़ करते हैं। जो तीसरी और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है कि स्टिकीनेस। स्टिकीनेस, अब जैसे कि एक एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं, जैसे कि पानी के ग्लास में जैसे हम लोग पानी पी रहे हैं, ठीक है, तो जैसे आपने ये ऑब्जर्व किया होगा अगर कांच का ग्लास है तो उसमें साइड में कुछ कुछ पानी की बूंदें, वाटर ड्रॉपलेट्स, यहाँ पे जैसे नोटिस कर रहे हैं तो यहाँ पे कुछ कुछ वाटर ड्रॉपलेट्स यानी पानी की बूंदें चिपक जाती हैं। वो इसलिए क्योंकि पानी का वो नेचर है। बट अगर आप ऐसा मरकरी के साथ कीजिएगा तो मरकरी कांच पे नहीं चिपकता है, इसलिए क्या होता है, मरकरी का कभी लॉस नहीं होता है अनटिल अनलेस कांच फूट जाए या मरकरी बाहर गिर जाए मेजरिंग इक्विपमेंट से, तो वो अलग बात है। बट ऐसे क्या होता है, जब भी वो ऊपर जाएगा और नीचे आएगा उस केस में वो जो जिस कांच है, जिस ढांचे में उसे रखा है हमने, वो उस पर चिपकेगा नहीं। तो ये जो है दो कुछ कुछ कारण हैं जिसके कारण हम लोग मरकरी का यूज करते हैं। और जैसा कि हम लोग जानते हैं मरकरी ही एक ऐसा मेटल है जो कि पदार्थ के रूप, द्रव के रूप में है, किसमें, रूम टेम्परेचर पे। मतलब मेरा जो रूम टेम्परेचर है उस पे वो लिक्विड के फॉर्म में रहता है, वो एक ऐसा ही इकलौता मेटल है, ठीक है। इस वजह से भी हम लोग उसको यूज करते हैं, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट चीज देखते हैं लैक्टोमीटर। तो लैक्टोमीटर जनरली जो यूज होता है, ये भी एक छोटा सा इक्विपमेंट है। तो इसका जो प्रयोग हम लोग करते हैं इसको प्यूरिटी ऑफ मिल्क, मतलब दूध, कोई भी दूध कितना प्योर है, कितना कितना उसमें पानी मिलाया गया है, कितना पानी नहीं मिलाया गया है, ये चीज को बताने के काम में आता है ये लैक्टोमीटर, ठीक है। अब इस लैक्टोमीटर कैसे काम करता है, तो ये जो प्रिंसिपल है, उस जिस प्रिंसिपल पे काम करता है उसे हम लोग बोलते हैं स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ मिल्क, ठीक है। अब स्पेसिफिक ग्रेविटी या स्पेसिफिक डेंसिटी हम लोग जैसे भी जिसे इसे बोल सकते हैं, ठीक है, स्पेसिफिक डेंसिटी भी हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है। तो जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है, मतलब इसमें क्या होता है कि जैसे कि अगर मान लीजिए हमने एक रेंज लिया है कि इस से इस रेंज के बीच अगर आया तो मेरा क्या है, मिल्क प्योर है, उसमें कोई भी मिलावट नहीं है। तो अगर इस इक्विपमेंट को हम लोग यूज करेंगे तो इसी स्पेसिफिक ग्रेविटी, यानी दूध का जो स्पेसिफिक ग्रेविटी है उसके कंपैरिजन में ये जितना मान लीजिए यहाँ पे कहीं आ रहा है तो ये डिसाइड करेगा कि मिल्क मेरा प्योर है, मिल्क में कोई भी अडल्ट्रेशन या मिलावट नहीं किया गया। लेकिन अगर यही चीज़ ऊपर आ जाए या नीचे आ जाए तो ये डिनोट करता है कि मिल्क में कुछ ना कुछ मिलावट की गई है, वो एक एडल्ट्रेटेड मिल्क है, ठीक है। तो बस लैक्टोमीटर में हमें यही यही याद रखना है कि ये हमें क्या प्यूरिटी ऑफ मिल्क बताने के काम में आता है। अब नेक्स्ट हम लोग चलते हैं एमीटर। देखिए एमीटर, हालांकि ये हमने क्लास टेंथ में भी पढ़ा है और इलेवेंथ ट्वेल्थ में भी पढ़ा है कि एमीटर एक ऐसा इक्विपमेंट है, एक ऐसा उपकरण है जिसे हम लोग क्या करते हैं, कोई भी विद्युत परिपथ, विद्युत परिपथ मतलब जैसे कि एक इलेक्ट्रिक सर्किट है मान लेते हैं, ठीक है। अब ये इलेक्ट्रिक सर्किट है और यहाँ मेरा बल्ब रखा हुआ है। तो जैसे ये जो इलेक्ट्रिक सर्किट है, तो अब जैसे कि ये आप देख सकते हैं कि सर्किट कंप्लीट है तो बिजली पॉजिटिव टर्मिनल से नेगेटिव टर्मिनल की ओर फ्लो करेगी। तो हमें अगर मान लीजिए ये देखना है कि कितनी बिजली, ठीक है, कितनी मात्रा में बिजली इस परिपथ, विद्युत परिपथ में, ठीक है, इस विद्युत परिपथ में प्रवाहित हो रही है, कितना अमाउंट ऑफ करंट है वो इस सर्किट, इलेक्ट्रिक सर्किट में फ्लो कर रहा है, तो इसको हम लोग मेजर करते हैं एमीटर से। और एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट फैक्ट जो है वो ये पूछा जाता है बार बार कि एमीटर कहाँ मेजर किया जाता है, कहाँ लगाया जाता है। तो हमेशा ध्यान रहे एमीटर का सिंबल ए से डिनोट करेगा, किया जाएगा। ए जो इक्विपमेंट है उसमें एमीटर हमेशा मेरे सीरीज कनेक्शन या श्रृंखला में लगाया जाता है, ठीक है, कभी पैरेलल में नहीं लगाया जाता है। एमीटर हमेशा श्रृंखला या सीरीज में लगाया जाता है, ठीक है। और इसका काम क्या है? विद्युत की मात्रा नापना जो कि विद्युत परिपथ में प्रवाहित हो रही है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, यहाँ तो यहाँ तीन चीजें लिखी हुई हैं जो कि जनरली जिसमें स्टूडेंट्स बहुत कंफ्यूज करते हैं। पहला है कि पोटेंशियोमीटर, गैल्वेनोमीटर और वोल्टमीटर, तीनों मीटर हैं तो तीनों में कंफ्यूज नहीं होना है। जैसा कि मैंने अभी एक बताया कि विद्युत परिपथ, तो विद्युत परिपथ में जैसे कि अब ठीक है, ये मान लेते हैं कोई ए टर्मिनल है, ये बी टर्मिनल है, ठीक है। अब ए से बी के बीच में कितना वोल्टेज, कितना विभव है, ये हम कैसे मेजर करेंगे, तो ये हमें बताता है वोल्ट मीटर। तो वोल्ट मीटर को हम लोग एक और चीज बोलते हैं, उसे बोलते हैं विभव मापी, ठीक है। यानी ये एक दो बिंदुओं के बीच, मेरे विद्युत परिपथ में किसी भी दो बिंदुओं के बीच कितना विभव, कितना पोटेंशियल है, कितना वोल्टेज है, ये अगर मुझे जानना है तो मैं वोल्ट मीटर का ही यूज करता हूं। और एक और जरूरी बात, वोल्ट मीटर को हमेशा पैरेलल में लगाया जाता है, ठीक है। वोल्ट मीटर को हमेशा जहां भी, जिस भी इक्विपमेंट के अकॉर्डिंग हमें मेजर करना है, जहां का भी जिन भी दो बिंदुओं को मेजर करना है, उसके पार्श्व क्रम यानी उसके पैरेलल में ही हमें लगाया जाता है। और गैल्वेनोमीटर, अब गैल्वेनोमीटर में यह देखना है कि गैल्वेनोमीटर मेरा इलेक्ट्रिक करंट मेजर करता है, ठीक है। गैल्वेनोमीटर जो है वो इलेक्ट्रिक करंट मेजर करता है। और पोटेंशियोमीटर, देखिए सबसे ज्यादा जरूरी अंतर जो है वो है वोल्ट मीटर और पोटेंशियोमीटर में। तो देखिए पोटेंशियोमीटर जो है, पोटेंशियोमीटर मेरा क्या मेजर करता है, ये भी विभव मेजर करता है, ठीक है, लेकिन ये कंपैरेटिव विभव या कंपैरेटिव पोटेंशियल मेजर करता है। जैसे कि मान लीजिए मुझे जानना है कि जैसे ये पेन है एक तरह से, ठीक है, तो इस पेन में कितना वोल्टेज है, ये पेन किसी सर्किट से जुड़ा हुआ है, तो उस सर्किट के कंपैरिजन में इस पेन में कितना वोल्टेज फ्लो हो रहा है या इसमें कितना वोल्टेज आ रहा है, उस चीज को हमें अगर मेजर करना है तो हम पोटेंशियोमीटर का यूज करते हैं। पोटेंशियोमीटर में जनरली तीन तरह के टर्मिनल, तीन टर्मिनल्स होते हैं जिनका यूज करके विभव मापा जाता है। तो ये किसी की तुलना में कितना वोल्टेज फ्लो कर रहा है या कितना विभव है, वो अगर हमें बताना है तो उसमें हम पोटेंशियोमीटर का यूज करते हैं। लेकिन हमें किन्हीं भी दो पॉइंट्स के बीच, किन्हीं भी दो बिंदुओं के बीच अगर विभव निकालना है या वोल्टेज निकालना है तो उस केस में हम लोग वोल्टमीटर का यूज करेंगे, ठीक है। और तीनों ही पैरेलल में लगते हैं, ठीक है। तो आइए अब हम कुछ क्वेश्चंस हैं उनको देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक जो थ्योरी तो आ गया, जिन जिन चीज़ों की हमें जरूरत पड़ते चलेगी हम उन सारी चीज़ों को कवर करते हुए चलेंगे, ठीक है। तो आइए हम एक चीज़ देखते हैं। अब क्वेश्चन है कि unit of refractive index, refractive index यानी अपवर्तनांक। अब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो होता है म्यू, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स मतलब म्यू, जिसे हम म्यू से डिनोट करते हैं, तो इसका जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, sine I by sine R, ठीक है। या स्पीड ऑफ कोई स्पीड ऑफ लाइट किसी एक मीडियम में divided by speed of light किसी दूसरे मीडियम में। तो ये जब दोनों ऊपर और नीचे दोनों जगह स्पीड है, दोनों जगह यूनिट सेम है, तो सेम यूनिट्स क्या होंगे, कैंसिल आउट हो जाएंगे, सेम यूनिट्स कट जाएंगे, तो क्या बचेगा, इसका कोई भी यूनिट नहीं होता है। मतलब ये एक तरह किस तरह का क्वांटिटी है, यूनिटलेस, यानी आयाम रहित, इसका कोई भी आयाम नहीं होता है। ये बहुत अच्छे से हमें याद रखना है। देखिए कुछ कुछ चीजें हैं जैसे रिलेटिव डेंसिटी, जैसे अभी हमने देखा था, ठीक है। रिलेटिव डेंसिटी आपको अगर आपको याद होगा, मैंने बोला था मरकरी का रिलेटिव डेंसिटी कितना होता है, 13.6 बोला था मैंने, कुछ यूनिट नहीं बोला उसमें। इसका कारण इस ये है कि 13.6, जैसे कि अगर हम रिलेटिव डेंसिटी निकालेंगे तो वो क्या होता है, मेरा जैसे कि मरकरी का मैं निकाल रहा हूं तो मरकरी के घनत्व बटे, ठीक है, पानी का घनत्व, तो दोनों ऊपर और नीचे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों में जब घनत्व है तो वो कट जाएंगे और क्या बचेगा, कोई यूनिट नहीं बचता। इसलिए ये कंडीशन हो गया या रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हो गया, इन सारी चीजों में कोई यूनिट नहीं होता है, तो ये आयाम रहित होते हैं, ठीक है। अब गैलन, गैलन एक बहुत ही फेवरेट वर्ड है, ठीक है। तो आपको पता होगा कि गैलन किस में यूज होता है। तो गैलन जनरली वॉल्यूम मेजर करने के काम आता है। गैलन बहुत high quantity, high amount of water या कोई भी लिक्विड, ठीक है, उसको मेजर करने में गैलन काम आता है। जो जनरली पानी की टंकियां जो बनती हैं उसे हम गैलन्स में मेजर करते हैं, या कोई फ्यूल्स है, ठीक है, किसी कंटेनर में आ रहा है, किसी जैसे कि तेल की टंकियों में, जैसे ट्रेल के तेल के ट्रक्स में आता है या ट्रेन्स में जो आता है फ्यूल, उसे हम गैलन्स में मेजर करते हैं। तो फ्यूल किस में हो जाएगा, स्पीड के लिए तो नहीं होगा। कंटेनर, कंटेनर का क्या मेजर करने के लिए यहाँ तो लिखा नहीं हुआ है। अब जैसे कि ये कोई कंटेनर है मेरे पास, तो उस कंटेनर का क्या मेजर करना है ये तो पता नहीं है। एरिया मेजर करना है, कर्व सरफेस एरिया मेजर करना है, वॉल्यूम मेजर करना है, क्या चीज मेजर करना है।
और नन ऑफ this तो है नहीं, तो क्या आंसर होगा? टू मेजर वॉल्यूम, यानी इसका जो भी वॉल्यूम है, जो भी आयतन है, वो चीज मेजर करने के काम में आता है, ठीक है। मैग्नेटिक फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स, तो जो देखना है हमें ये कि चुंबकीय फ्लक्स का यूनिट क्या होता है, ठीक है। तो अब हम एक एक करके देखते हैं। फैरेड, अगर आपको याद होगा संधारित्र या धारिता, जैसे कि एक कैपेसिटर, कैपेसिटर, ठीक है, इस जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, कैपेसिटर। तो ये जो संधारित्र है, इसमें जो भी चीजें हैं, जो भी चीजें लिखी हुई हैं, ठीक है, उसे तो ये जैसे कि संधारित्र, जैसे कि रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस का हम लोग क्या मेजर करते थे, ओम, दो ओम का रेजिस्टेंस है, तीन ओम का रेजिस्टेंस है। उसी तरह इसमें हम लोग दो फैरेड, तीन फैरेड, ठीक है, इसका कैपेसिटेंस या धारिता किसी संधारित्र, मतलब किसी कैपेसिटर का कैपेसिटेंस, किसी संधारित्र की धारिता को मेजर करता है, वो कि कौन सा यूनिट मेजर करता है, फैरेड में। तो ये तो ऑप्शन होगा नहीं, क्योंकि हमें क्या पूछ रहा है, मैग्नेटिक फ्लक्स या चुंबकीय फ्लक्स के बारे में पूछ रहा है। अब हेनरी, हेनरी किसका यूनिट है, तो हेनरी अगर आप लोग देखिएगा तो इंडक्टेंस अगर आपको पता होगा, इंडक्टेंस जिसके कारण आ, आप कह सकते हैं कि मैग्नेटिक फ्लक्स किसी में इंड्यूस होता है, ठीक है, तो उस केस में इंडक्टेंस या इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, प्रेरकत्व। तो जो प्रेरकत्व यानी इंडक्टेंस होता है उसे हम लोग किसमें मेजर करते हैं, हेनरी में, जिसे हम लोग कैपिटल एच से डिनोट करते हैं। फैरेड को कैपिटल एफ से डिनोट किया जाता है, हेनरी को कैपिटल एच से डिनोट किया जाता है। अब बारी है पास्कल की, तो पास्कल यानी प्रेशर मेजर करता है, तो प्रेशर जिसे हम पी ए से डिनोट करते हैं, तो ये क्या मेजर करता है मेरा प्रेशर, या हम लोग इसको क्या बोल सकते हैं, ये दाब मेजर करता है, ठीक है। तो अब बचा वेबर, वेबर तो वेबर क्या है, यही आंसर होगा। तो वेबर इसमें जो मैग्नेटिक फ्लक्स है, मैग्नेटिक फ्लक्स फाई क्या होता है, बी डॉट ए, यानी ये मेरा हो गया मैग्नेटिक फील्ड यानी चुंबकीय क्षेत्र डिवाइडेड बाय एरिया जो उसके परपेंडिकुलर है, तो यही मेरा क्या होता है, वेबर होता है। तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन फोर। और आप चीज ये देख, ये ध्यान में दीजिएगा कि ये दोनों दो दो बार अलग अलग डेट्स पे पूछा गया है, तो ये इस तरह के क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है और हमें क्या करना है, हर चीज का कॉन्सेप्ट करना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए आज मैग्नेटिक फ्लक्स के बारे में पूछ रहा है, कल इंडक्टेंस के बारे में पूछ देगा, ठीक है, फिर उसके बाद कैपेसिटेंस के बारे में पूछ देगा, संधारित्र या धारिता के बारे में। तो इन सब चीजों का हमें बहुत अच्छे से ध्यान रखना है।
अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो लिखा हुआ है कि which of the following is not correctly match, मतलब इन दोनों में से हमें देखना है कि कौन अपनी इकाई के साथ, ठीक है, सही तरह से मैच नहीं है। और ये तरह क्वेश्चन भी 2016 के एनटीपीसी में पूछा गया है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं तो फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी हर्ट्ज के साथ सही मैच है, ठीक है, इसमें तो कोई गलती नहीं है, ठीक। अब प्रेशर पास्कल, प्रेशर पास्कल ये भी सही मैच्ड है, इसमें भी कोई इशू नहीं है, लेकिन ठीक है। अब इलेक्ट्रिक कंडक्टेंस सीमेंस, ये आपको थोड़ा सा नया लग रहा होगा कि कंडक्टेंस क्या होता है। तो इलेक्ट्रिक जो कंडक्टेंस है उससे हम लोग जनरली जी से डिनोट करते हैं। तो जी जो कंडक्टेंस है वो उल्टा होता है रेजिस्टेंस का, ठीक है। तो जैसे कि जी को हम लोग क्या लिख सकते हैं, वन बाई are. अब रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस का यूनिट क्या होता है, ओम। तो जब रेजिस्टेंस का यूनिट ओम होगा तो इसका यूनिट क्या हो जाएगा, वन बाई ओम। तो इसे जनरली महो बोला जाता है या इसे हम लोग क्या बोलते हैं, सीमेंस भी बोलते हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक कंडक्टेंस क्या है, मेरा रेजिस्टेंस यानी प्रतिरोध का उल्टा को हम लोग इलेक्ट्रिक कंडक्टेंस बोलते हैं, ठीक है। तो और ये भी सही मैच्ड है, ये भी सही मैच्ड है, तो आंसर क्या होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स। क्यों, मैग्नेटिक फ्लक्स को हम लोग किसमें मेजर करते हैं, वेबर में, ठीक है, वेबर में मेजर करते हैं, क्यों। और टेस्ला, तो अच्छा ठीक है, हमें ये तो पता चल गया ये हम किसमें मेजर करते हैं, वेबर में। लेकिन टेस्ला, टेस्ला जो है मैग्नेटिक फील्ड के स्ट्रेंथ, मतलब कोई चुंबकीय क्षेत्र कितना ज्यादा शक्तिशाली है, मतलब बलपूर्वक नहीं, ठीक है, उसका मतलब कि बोल सकते हैं कि उसकी स्ट्रेंथ कितनी है, वो कितना ज्यादा पावरफुल है, कितना ज्यादा दूर तक उसका एरिया कवर कर रहा है, उस चीज को हम लोग मेजर करते हैं टेस्ला से। तो ये मेजर करने के क्या आता है, मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ, ठीक है, और इसे हम लोग कैपिटल टी से मेजर करते हैं, ठीक। यहाँ तक आपको सब चीजें क्लियर है। तो हमें हर ऑप्शन को पढ़ते जाना है, हर ऑप्शन को देखते जाना है कि आखिर वो ऑप्शन गलत है तो क्यों है और सही है तो क्यों है, ठीक है, तभी जाके हमें जो भी कॉन्सेप्ट है सारे कॉन्सेप्ट जनरेट हो पाएँगे, ठीक है। अब डिस्प्लेसमेंट, तो देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन होता है कि डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस में। तो जैसे कि डिस्प्लेसमेंट है, इसे मैं एक एग्जांपल से समझाता हूं। जैसे कि मान लेते हैं, मान लेते हैं ये एक पार्क है, ठीक। ये एक पार्क में किसी आपको चलने के लिए या दौड़ने के लिए एक रास्ता बनाया हुआ है, ठीक है। बीच में ये क्या है, पार्क, पार्क के चारों ओर आपका रास्ता बना हुआ है। मान लेते हैं आपने ए पॉइंट से दौड़ना स्टार्ट किया, आप दौड़ते इस डायरेक्शन में दौड़ रहे हैं, दौड़ते दौड़ते कुछ समय के बाद वापस ए पर ही पहुँच गए, वापस जहाँ से आपने स्टार्ट किया था वहीं पे पहुँच गए। तो इससे होगा होता क्या है, अब दो चीजें इसमें पूछी जाती हैं इस तरह के क्वेश्चन में। एक को हम लोग बोलते हैं डिस्टेंस यानी दूरी, और एक को बोला जाता है डिस्प्लेसमेंट यानी कि विस्थापन। तो जो डिस्प्लेसमेंट है और डिस्टेंस है, आखिर इन चीजों में अंतर क्या है ये हमें देखना है। तो ये क्या होगा, जैसे कि इस एग्जांपल से हमें समझना है, तो अगर हम डिस्प्लेसमेंट में मेरा देखा जाता है कि मैंने स्टार्ट कहाँ से किया था और मैंने मेरा एंडिंग पॉइंट क्या है, मैंने खत्म कहाँ किया, तो इन दोनों के बीच की जो दूरी है वो मेरा विस्थापन कहलाता है, ठीक है। Difference between starting and ending point, यानी जहाँ से मैंने शुरू किया और कहीं मैंने खत्म किया, उन दोनों के बीच कितनी दूरी है, वो दोनों बिंदुएँ कितनी दूर हैं, उसे विस्थापन कहता है। तो इस एग्जाम्पल में मैंने ए से ही स्टार्ट किया था और वापस ए पे ही आके रुक गया, ठीक है। तो इस चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, इस चीज में हम लोग क्या बोलेंगे कि मेरा डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, जीरो। क्यों? जहाँ से मैंने शुरू किया वहीं तो मैं आके रुक गया ना वापस, इसलिए विस्थापन क्या होगा, जीरो। बट आपने जो दूरी तय की वो जीरो नहीं हो सकता, ठीक है। तो दूरी क्या होगी, अब हमें जैसे कि इसका रेडियस कुछ दिया हुआ है, इस तरह के क्वेश्चन में पूछ सकते हैं कि कुछ रेडियस दे दिया सेवन सेंटीमीटर एट सेंटीमीटर, तो क्या करना है हमें, अगर हम इसके चारों तरफ घूम रहे हैं तो हमसे क्या पूछ रहा है, सरकमफ्रेंस। इसके सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला क्या होता है, two pi r, seven time जो भी रेडियस होगा उसे रख दीजिए, वो आपका क्या दे देगा, डिस्टेंस दे देगा। डिस्टेंस यानी दूरी कभी शून्य नहीं हो सकती। अगर आप गति कर रहे हैं, आप मोशन में हैं, तो आपका डिस्टेंस कभी जीरो नहीं हो सकता। हाँ, डिस्प्लेसमेंट बिल्कुल जीरो हो सकता है इस तरह के कंडीशन में, जहाँ आपने जहाँ से स्टार्ट किया है वापस आप उसी जगह पे पहुँच जाइए, तो उस कंडीशन में डिस्प्लेसमेंट जीरो हो सकता है, भले ही आपने कुछ गति किया हो, ठीक है, आप विरामावस्था में नहीं हो फिर भी, ठीक है। तो ये चीज बहुत अच्छे से हमें देखना है। तो अब जैसे कि मैंने मेजर किया डिस्टेंस, तो डिस्टेंस यानी कुछ दूरी मैं तय करूँगा, जैसे कि किलोमीटर, ठीक है, आ, मीटर्स या सेंटीमीटर। तो लेकिन यहाँ जो पूछ रहा है वो एसआई यूनिट पूछ रहा है, तो एसआई यूनिट लेंथ यानी दूरी यानी डिस्टेंस, तो इसका एसआई यूनिट क्या होगा, मीटर, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया कि इसका एसआई यूनिट क्या होगा, मीटर होगा।
अब which of the following physical quantities have same unit, इनमें से किसकी इकाइयां सेम है, किसके यूनिट सेम है, ये हमें देखना है। तो प्रेशर, ठीक, प्रेशर का यूनिट क्या होता है, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, यानी या इसको हम लोग इन जनरल क्या बोल सकते हैं, इसे हम लोग बोल सकते हैं, इसे हम लोग पास्कल बोल सकते हैं। और ये क्या है, फोर्स, ये एक तरह का बल है, ठीक है। तो ये दोनों की इकाइयां तो सेम नहीं होंगी। फोर्स एंड वेलोसिटी यानी बल और गति, ये भी नहीं हो सकते, क्यों, फोर्स का यूनिट होगा एफ, ठीक है, और वेलोसिटी, वेलोसिटी का यूनिट क्या होगा, मीटर पर सेकेंड या किलोमीटर पर सेकेंड, ठीक है। फोर्स एंड वेट, यहां पे भी एक तरह से देखा जा सकता है कि जैसे फोर्स, अब फोर्स और मैग्नेटिक स्ट्रेंथ, ठीक है, तो मैग्नेटिक, पहले हम लोग तीसरा ऑप्शन देख लेते हैं। तो फोर्स, तो फोर्स का ऑप्शन क्या है, इसे भी हम लोग एफ से रिप्रेजेंट करते हैं। और मैग्नेटिक स्ट्रेंथ, मैग्नेटिक स्ट्रेंथ को जैसे कि मैंने बोला चुंबकीय शक्ति, उसे किस लिए रिप्रेजेंट किया जाता है, टेस्ला से, ठीक है। तो फोर्स और वेट, तो फोर्स भी क्या है, एक तरह का एफ है, और वेट जैसे कि मान लीजिए जो भार लग रहा है, जैसे कि मैं खड़ा हूं तो मैं जमीन पे जो भार लगा रहा हूं उसे भी किसमें मेजर किया जाता है, न्यूटन में। और फोर्स का भी यूनिट क्या होता है, इसका भी यूनिट न्यूटन होता है, इसका भी यूनिट न्यूटन होता है, ठीक है। तो, तो इन दोनों में से किसका यूनिट सेम होगा, जो आंसर होगा वो मेरा कौन सा होगा, ऑप्शन फोर, ठीक है। क्यों, इन दोनों के यूनिट सेम है। हमें ये चीज बहुत अच्छे से याद रखना है कि वेट जो होता है एक तरह का फोर्स होता है, और इसीलिए एक तरह का वेक्टर क्वांटिटी है, और इसीलिए क्या होता है अलग अलग ग्रहों पे या जहां पर जी यानी मेरा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है, जी गुरुत्वाकर्षण बल, अ, जहां जहां अलग होता है उसके अकॉर्डिंग वहां वहां हमारा वेट चेंज करता है। जैसे यहाँ पे मेरा वेट सिक्सटी के, अ, साठ किलो है तो चांद पे कुछ और हो जाएगा, किसी और ग्रह पे कुछ और हो जाएगा, ठीक है। तो वो सब चीज इस पे डिपेंड करता है, ठीक है, इसलिए फोर्स और वेट बराबर होंगे। एसआई यूनिट ऑफ रिटार्डेशन, अब देखिए रिटार्डेशन कोई बहुत ही नया कॉन्सेप्ट नहीं है, इसे हमने लास्ट क्लास में भी डिस्कस किया था। तो अब क्या डिस्कस किया था, अगर आपको पता होगा, एक्सेलरेशन या त्वरण, ठीक है। तो जैसे कि एक्सेलरेशन या त्वरण हम लोग देखते हैं तो इसमें होता क्या है बेसिकली, जैसे कि अगर मान लीजिए ये बिंदु जैसे मैंने लास्ट क्लास में भी डिस्कस किया था, ये ए है, ये बी है। अगर कोई चीज़ ए पे मान लीजिए 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल रही है और इसका जो गति है, इसका जो स्पीड है या वेलोसिटी है, वो बढ़ के हो जाता है 50 किलोमीटर पर आवर। तो ये क्या हो रहा है? चेंज इन वेलोसिटी क्या है? पॉजिटिव है। यानी कि मेरा जो, मेरी जो पिंड है, मेरा जो गाड़ी है, जो वस्तु है, वो क्या कर रहा है? उसका स्पीड बढ़ रहा है तो वो एक्सेलरेट कर रहा है, ठीक है? लेकिन यही चीज अगर उल्टा हो जाए, मान लीजिए मैं बी से ए जा रहा हूं तो शुरू में मेरा स्पीड जो था वो 50 किलोमीटर प्रति घंटा था और उसके बाद जो भी स्पीड है वो आके कहाँ हो गया, 10 किलोमीटर प्रति घंटा हो गया। तो जैसे कि स्पीड कम हो गया तो इस केस में भी वही चीज रहेगा, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम देखते हैं, जैसे कि ये मान लीजिए एक घंटे में है, ठीक है, हम दोनों चीजें निकाल के देखते हैं कि कैसे ये दोनों चीजें सेम है, ठीक है। तो जैसे कि अब इसे करेंगे तो हमें एक्सेलरेशन निकालना है, तो 50 kilometre per hour minus 10 kilometre per hour by one hour, तो ये क्या हो जाएगा, 40 किलोमीटर पर आवर स्क्वायर, ठीक है। ये मेरा हो गया त्वरण। अगर आप देख सकते हैं तो ये एक धनात्मक राशि है, यानी एक पॉजिटिव क्वांटिटी है। अब जैसे कि मैं रिटार्डेशन निकालता हूं तो मैंने क्या बोला कि मैं बी से ए जा रहा हूं, तो बी से ए जा रहा हूं यानी शुरू में है 50, ठीक है, शुरू में कितना है 50, ठीक है, शुरू में 50 है और बाद में 10 हो जाता है, तो यहाँ क्या हो जाएगा 10 माइनस पचास बाई एक, तो क्या आ जाएगा minus forty kilometre per hour square. तो ये जो नेगेटिव यानी जो ऋणात्मक चिन्ह आया है, इसी को हम लोग नेगेटिव एक्सेलरेशन या रिटार्डेशन बोलते हैं। तो देख आप लोग एक चीज देखिए, यूनिट सेम है दोनों में, यूनिट में कोई फर्क नहीं है, बस फर्क किसमें है, यहाँ पे साइन में। अब इसमें हो क्या रहा है, इसमें जो मेरा ऑब्जेक्ट है या जो पिंड है या जो वस्तु है वो क्या हो रहा है, धीमा हो रहा है, उसका स्पीड धीरे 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 की गति कम हो रही है, और यहाँ पे गति क्या हो रही है, धीरे धीरे बढ़ रही है, बस यही अंतर है। तो ऐसा यूनिट पूछा है तो ऐसा यूनिट क्या होगा कि यहाँ तो मैंने किलोमीटर लिया है तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, तो ये आंसर होगा, सिंपल है, ठीक है। ये चीजें समझ में आ रही है। हाँ, वायर एटमॉस्फेयर यानी एक वायुमंडलीय दाब, तो एक वायुमंडलीय दाब जो हम लोग पास्कल में बोलते हैं, ठीक है, या 760 mm ऑफ एच जी जो हम लोग बोलते हैं, वो क्या होता है, लगभग 1 times ten to the power five pascal. ये चीज अच्छे से याद रखिएगा, ठीक है, ये चीज को हमें भूलना नहीं है, ये वैल्यू याद रहना चाहिए। लगभग 1.01, बहुत जगह 1 भी लिखा रहता है तब भी वो ठीक है, गलत नहीं है, और बहुत जगह सिर्फ ten to the power five pascal लिखा हुआ है तब भी वो सही है, ठीक है।
क्योंकि होता यह है कि कैलकुलेशन करने के लिए, कैलकुलेशन को आसान करने के लिए हम लोग इन चीजों को छोड़ देते हैं, तो सिर्फ इसको लिखते हैं, तो बहुत ही ज्यादा कोई अंतर नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। तो हमें याद रखना है वन एटमॉस्फेयर क्या होता है, one point zero one times ten to the power five pascal या seven hundred sixty M M of H G, ठीक है, यानी मरकरी का रीडिंग, ठीक है। वन हॉर्स पावर या एक अश्व शक्ति, जैसे कि हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था, अश्व शक्ति क्या है, हॉर्स पावर क्या है, इंडस्ट्रियल यूनिट है पावर का, ठीक है, कि मतलब कोई कितना पावर जनरेट कर रहा है उसका इंडस्ट्रियल यूनिट है। पावर मतलब वॉट. तो एक चीज यहाँ नोटिस कीजिए, जैसे कि मान लीजिए इस तरह से भी क्वेश्चन आ सकता है कि दो वैल्यू सेम दे देगी, जैसे कि 876 वॉट दे दिया, एक 876 जूल दे दिया, तो इस चीज में हमें कंफ्यूज नहीं करना है, बस ये देखना है कि क्या लिखा हुआ है, पावर है, तो पावर का जूल नहीं वॉट होगा, ठीक है। तो अब हमसे ये पूछ रहा है कि वन हॉर्स पावर कितना होता है, 746 वॉट. तो जैसा कि मैंने अपने लास्ट क्लास में बताया था कि कुछ वैल्यूज हमें याद रखने होंगे, और वन एच पी होता है 746 वॉट, ये बिल्कुल हमें याद रखना है, ठीक है। एक हॉर्स पावर या एक अश्व शक्ति किसके बराबर होता है, लगभग 746 वॉट्स के, ठीक है। अब न्यूक्लियर रेडियस, देखिए न्यूक्लियर रेडियस एक्चुअली होता क्या है, जैसे कि ये मेरा एटम है, ठीक है, यानी परमाणु, ठीक है। अब इसके बीच में यहाँ कहीं न्यूक्लियस है, ठीक है। अब जानते हैं कि न्यूक्लियस के बीच में कौन सा चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है। तो ये साइड में इलेक्ट्रॉन्स हो गया, जो भी है। अब इसका क्या रेडियस होगा या इसका क्या डायमीटर होगा वो किसमें मेजर करते हैं, ऑब्वियसली मिलीमीटर में तो मेजर कर नहीं सकते, क्यों? एटम जो है स्मॉलेस्ट इंडिविजुअल पार्ट रहता है, ठीक है। जैसे कि कोई सब्सटेंस है या कोई मैटर है, उस, उससे भी उसको, उस, वो किससे मिलकर बना हुआ है, एटम से मिलकर बना हुआ है। और एटम में भी छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन। इन तीनों को हम लोग जनरली सब एटॉमिक पार्टिकल बोलते हैं, ठीक है, सब एटॉमिक पार्टिकल बोला जाता है। तो सब एटॉमिक पार्टिकल है तो ये ऑब्वियसली हमें आंख से तो दिखेंगे नहीं नॉर्मली, ठीक है। तो इन्हें हमें कैसे इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखा जाता है, ठीक है, या उसका आभास लिया जाता है, ठीक। या बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स हैं, जैसे कि आपने अभी देखा होगा सर्न वगैरह, उसमें इन तरह के प्रयोग किए जाते हैं। तो इसकी त्रिज्या, अब ये तो इतनी छोटी है कि ये हमें इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से ही दिखेगी, तो इसकी त्रिज्या जो होती है केजी में तो होगी ही नहीं, क्योंकि केजी द्रव्यमान मेजर करता है, मेरा मास मेजर करता है। मिलीमीटर में बहुत ज़्यादा बड़ा है, सेंटीमीटर ही बहुत ज़्यादा बड़ा है, तो क्या होगा इसका आंसर नैनो होगा। नैनो मतलब क्या होता है, ten to the power minus nine metre, ये याद रखना है, ठीक है।
नैनोमीटर यानी ten to the power minus nine metre, मतलब ये बहुत छोटा हो गया। आप समझिए एक मीटर कितना होता है और उससे दस गुने नौ छोटा, आप समझ पा रहे हैं कि कितना वो छोटा है, ठीक है। अब अगली चीज हम देखते हैं इल्यूमिनेशन यानी प्रदीप्त, कोई चीज कितना इल्यूमिनेटेड है उसको हम लोग कैसे मेजर करते हैं, तो उसको हम लोग यहाँ क्या क्या ऑप्शन दिया हुआ है ये देखते हैं। मिली वोल्ट मीटर, तो जैसे कि वोल्ट मीटर लिखा हुआ है तो ये क्या मेजर करेगा, विभव मेजर करेगा, मतलब मेरा पोटेंशियल मेजर करेगा। और मिली वोल्ट मीटर यानी किसी ऐसी चीज में जैसे एलईडी बल्ब वगैरह जिसमें बहुत ही छोटा पोटेंशियल, बहुत कम पोटेंशियल रहता है, उस केस में हम लोग इस मिली वोल्ट का यूज करते हैं। स्ट्रोबोस्कोप, स्ट्रोबोस्कोप अगर आपने देखा होगा, जैसे कि कोई मोटर वगैरह घूम रहा है, आपने चेक किया होगा, अगर आपने इंजीनियरिंग पढ़ा होगा तो उसमें आपने देखा होगा कि कैसे कोई अगर एक मोटर घूमते रहती है, ठीक है, मोटर का एक्सेल अगर घूम रहा है तो यहाँ पे हम एक रेड लाइट जला के इस तरह से देखते हैं तो वो क्या उसका आरपीएम बताता है या स्पीड या वेलोसिटी बताएगा। तो वही काम होता है स्ट्रोबोस्कोप का। ये क्या करता है, लाइट प्रोजेक्ट करते रहता है जिससे उसकी आरपीएम मतलब वो कितनी तेज घूम रहा है ये वो बता सकता है, एक डिस्क टाइप का होता है, ठीक है। तो उसका काम होता है स्ट्रोबोस्कोप का, ठीक है। तो स्ट्रोबोस्कोप मेरा क्या है, एक वेलोसिटी किसी भी रोटेटिंग ऑब्जेक्ट का, जो भी ऑब्जेक्ट घूम रहा है वो कितनी गति से घूम रहा है, ठीक है, कितना रिवॉल्यूशंस एक मिनट में एक सेकंड में ले रहा है, वो चीज हमें कैसे जानना है तो वो स्ट्रोबोस्कोप से जानते हैं। लक्स मीटर या इसको हम लोग जनरली एलएक्स से लिखते हैं, ठीक है। तो जो लक्स मीटर रहता है उसे हम लोग इसी तरह से करते हैं। अब देखिए पीएच मीटर, तो पीएच आपने पढ़ा होगा कि क्या पीएच को हम लोग क्या बोलते हैं, पावर ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है। तो पीएच स्केल जनरली हम लोग का मेजर करता है कि कौन चीज कितना एसिडिक है, ठीक है, कौन कितना बेसिक है, मतलब कौन कितना क्षारिक है, ठीक है, कौन कितना अम्लीय है, ये चीज, ठीक है, मेरा मेजर करने के काम में आता है। एसिडिक है, बेसिक है या न्यूट्रल है, तो ये चीजों को क्या मेजर करता है, कौन मेजर करता है, मेरा पीएच मीटर। तो अलग एक तरह का मीटर होता है, जीरो से लेके चौदह तक, ठीक है। उसमें जो सात से जो भी कम है, सात मतलब न्यूट्रल हो गया, सात से कम जो भी है उससे हम लोग जो जितना जीरो के पास चलते जाएगा, जितना सात से दूर जाता जाएगा, जीरो की तरफ जाएगा, वो उतना अम्लीय, और जितना इधर चलते जाएगा वो उतना क्षारिक या उतना बेसिक होता है। अब लक्स मीटर इसका आंसर होगा। तो लक्स मीटर के बारे में हम लोग जानते हैं, तो लक्स मीटर को एलएक्स से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये एक तरह का मीटर, एक तरह का यूनिट है, ठीक है। तो इसे हम लोग बोलते हैं ल्यूमेंस पर मीटर स्क्वायर, ठीक है। ये चीज याद रखिएगा, ल्यूमेंस पर मीटर स्क्वायर होता है लक्स, और इससे हम लोग इल्यूमिनेशन माप सकते हैं, इल्यूमिनेशन नाप सकते हैं, ठीक है। प्रदीप का माप मतलब कोई चीज कितना इल्यूमिनेटेड है, कितनी तेजी से वो चमक रहा है, वो चीज को। अब आप इस क्वेश्चन को जरा यहाँ पे देखिए, ये चीज कितनी बार पूछा गया है, एक छोटी सी चीज लेकिन वो कितनी बार पूछा गया, चार चार बार, ठीक है, एक ही साल में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, इस तरह के छोटे छोटे क्वेश्चन हैं जिन्हें हमें देखिए एग्जाम, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में होता है कि बहुत सारे छोटे छोटे पॉइंट्स होते हैं जो कि हमें समझने पड़ेंगे, याद करने पड़ेंगे, और उन चीज़ों को छोड़ा नहीं जा सकता क्योंकि वो इतने आसान होते हैं कि छोड़ने पे, अब जैसे इसी तरह के क्वेश्चन है तो इस तरह के क्वेश्चंस को अगर हम लोग छोड़ देंगे तो वो क्या होता है, एक तरह से हम कह सकते हैं हमारी ही बेवकूफ़ी होगी। क्यों? इस तरह के क्वेश्चन आसान है और ये हमें आसानी से नंबर बटोरने में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो इन तरह के क्वेश्चन को हमें छोड़ना नहीं है। आइए देखते हैं कि क्या है kilo watt hour. Kilo watt hour अगर आपको लास्ट क्लास में याद होगा, मैंने बोला था कि बिजली के मीटर जो हमारे घरों में लगे हुए हैं उसमें कितने यूनिट्स मेजर हुए, मतलब इलेक्ट्रिसिटी का कॉमर्शियल यूनिट, ठीक है, वो मेजर करने में कौन मेरा आता है, किलो वाट आवर, ठीक है। अब हमें इसे तोड़ के देखते हैं कि ये कितने बराबर होगा। किलो वाट टाइम्स, इसका मतलब यही हुआ एक किलो वाट गुने एक घंटा। अब वाट का मतलब क्या होता है, जूल पर सेकंड, तो वाट टाइम सेकंड कितना हो जाएगा, जूल। तो वाट टाइम सेकंड होगा ना, लेकिन हमें यहाँ क्या दिया हुआ है, घंटा, तो हमें क्या करना पड़ेगा, घंटे को सेकंड में, और हम जानते हैं कि एक घंटे बराबर कित, ठीक है, एक घंटे बराबर कितने मिनट, साठ मिनट, ठीक है, और एक मिनट कित, बराबर कितने सेकंड, साठ सेकंड। तो हम यहाँ से डायरेक्टली बोल सकते हैं एक आवर बराबर छत्तीस सौ सेकंड होता है, ठीक। तो हमें ये क्या करना है, और यहाँ एक और चीज ध्यान रहे, यहाँ वॉट लिखा हुआ है, किलो वाट नहीं लिखा हुआ है, लेकिन तो हम क्या करेंगे, किलो वाट को वॉट में कन्वर्ट कर देंगे। तो जैसा कि हमने लास्ट क्लास में आपको बताया था, किलो वाट को वॉट में कन्वर्ट करने के लिए क्या चाहिए, ten to the power three, यानी एक किलो वाट बराबर होता है हजार वाट के, ठीक है। तो यहाँ हजार मतलब ten to the power three गुने छत्तीस सौ, तीन हजार छह सौ सेकेंड, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, छत्तीस गुने फाइव, सॉरी जूल, ठीक है, आ रहा है समझ में। और अगर हम इसे ऑप्शन मैच करेंगे, सब जगह 3.6 दिया हुआ है, तो हमें अगर इस एक से डिवाइड करना है तो एक और डेसिमल से मल्टीप्लाई भी करना होगा, तभी जाके सेम रहेगा। तो ये क्या हो जाएगा, 3.6 times ten to the power six joule. इसे एक और तरीके से लिखा जाता है बहुत जगह, जिसे बोला जाता है 3.6 mega joule. Ten to the power six kilo के भी ऊपर होता है, जिसे हम लोग बोलते हैं मेगा, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, 3.6 times ten to the power six joules, ठीक है।
पिकोमीटर, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको पढ़ने के पहले हम लोग एक छोटा सा एक कॉन्सेप्ट है उसको समझ लेते हैं बहुत अच्छे से, ठीक है। अब देखिए इसमें पिकोमीटर में जनरली होता क्या है, हमने आपको बताया था कि मिली जो सबसे एक टेबल बताया था उसके नीचे क्या था, मिली से वो स्टार्ट हुआ था सेंटी डेसीमीटर ऊपर कहाँ तक गया था, किलोमीटर तक, अगर आपको याद हो, ठीक है। तो अब ऑब्वियसली यही सबसे एंड तो है नहीं, मिली से भी छोटा होता है और किलो से भी बड़ा होता है। तो मिली से छोटा, मिली से छोटा क्या होता है, जैसे कि मिली क्या होता है मीटर के रिस्पेक्ट में ten to the power minus three metre, इससे छोटा क्या होता है माइक्रो, जिसे हम म्यू से डिनोट करते हैं, वो क्या होता है ten to the power minus six metre. इससे भी नैनो, ठीक है, नैनोमीटर, जिस अभी आपने देखा था एक क्वेश्चन हमने किया था, तो इससे क्या होता है ten to the power minus nine metre. और इससे भी छोटा एक इंपॉर्टेंट होता है, उसे हम लोग बोलते हैं पिको, पीएम, जिसका क्या होता है ten to the power minus twelve metre. आ रहा है समझ में? लेकिन अब किलोमीटर से ऊपर तो ये चीजें हमें याद रखनी है, एटलीस्ट ये चार चीजें कि माइक्रो, नैनो और पिको क्या होता है, ठीक है। अब किलोमीटर, किलोमीटर क्या हो गया ten to the power three metre, ये पॉजिटिव में गया। इससे ऊपर क्या होता है, जैसे कि अगर यूनिट के मेजर कर रहे हैं तो वो क्या हो जाएगा, मेगा कहलाएगा, यानी ten to the power six. तो इस तरह से जो भी चीजें हैं वो मैटर करती हैं, ठीक है। तो ये जो एक दो चीजें हैं हमें याद रखनी पड़ेंगी कि पिको कितना होता है, नैनो कितना होता है, माइक्रो कितना होता है। सब चीजें तो ऑब्वियसली पूछी नहीं जाएंगी, बट ये चीज इंपॉर्टेंट है कि मेगा, किलो और माइक्रो, नैनो और पिको, ठीक है। अब आइए हम इस क्वेश्चन को करते हैं। तो जैसे पिकोमीटर का भी हमने देखा है क्या होता है, छोटा होता है, तो ten to the power minus twelve metre इसका आंसर होगा, ठीक है, ten to the power minus twelve metre. और ये एक बार पूछा भी जा चुका है। तो ये छोटे छोटे क्वेश्चन है जो हमें मार्क्स उठाने में हेल्प करेंगे, तो इन सबको हमें पढ़ के जाना है, ठीक है। अब एक जूल, देखिए इसमें कंफ्यूज नहीं करना है, हमें सिंपल बेसिक फॉर्मूले से पढ़ा है, जैसे कि हमने क्लास नाइन में पढ़ा था वर्क डन। अब कोई चीज का वर्क डन यानी हम कब कहेंगे कि कार्य किया गया, कार्य कब तभी कहेंगे किया गया कि जब, जैसे कि मान लीजिए ये पेन है, इस पेन को मैंने उठा के एक जगह से दूसरे जगह रखा, यानी कि इस पेन में कुछ बल लगाया गया और बल लगाने के बावजूद कुछ विस्थापन अगर होता है, विस्थापन ध्यान रखिएगा, विस्थापन मैं बोल रहा हूं, अगर विस्थापन होता है तो उस केस में कहेंगे कि इसमें वर्क डन किया गया है, ठीक है। जैसे कि एक बॉक्स है, एक बॉक्स को इस जगह से इस जगह तक कुछ बल लगा के भेजा गया है तो इस केस में हम क्या बोलेंगे, इसका विस्थापन हो रहा है, यानी इसने कुछ दूरी तय की है, यानी मान लेते हैं कोई एस दूरी इसने तय की है, तो कोई जब इसमें कोई एस दूरी तय की है तो क्या हो जाएगा, वो उसका विस्थापन कहलाएगा। जैसे हम किसी दीवार को धक्का दे रहे हैं तो ऐसा तो है नहीं कि दीवार मूव कर जाता है, तो उस केस में क्या होगा, वर्क डन हमारा जीरो होगा। क्यों? दीवार अपने जगह से नहीं हिला है इसलिए, ठीक है। भले ही हमने खूब बल लगा दिया, अपना शरीर का जो भी बल था सारा लगा दिया, लेकिन उसके बाद भी यहाँ कोई विस्थापन नहीं हुआ, जिसके वजह से इसे हम लोग क्या बोलते हैं, ये जो डिस्प्लेसमेंट है वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो अब जो वर्क डन का फॉर्मूला है वो क्या होता है, फोर्स मल्टीप्लाइड बाय डिस्टेंस, यानी बल गुने मेरा विस्थापन। तो बल फोर्स का यूनिट क्या होता है, न्यूटन, और विस्थापन यानी डिस्टेंस है तो डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट जो भी है तो उसका यूनिट क्या हो जाएगा, मीटर। तो आंसर क्या हो जाएगा, न्यूटन मीटर, यानी न्यूटन मीटर, ठीक है। आर एस वन में न्यूटन सेंटीमीटर नहीं, मीटर नहीं, और वॉट तो होगा ही नहीं, ठीक है। पास्कल तो क्या होता है, प्रेशर का होता है, इसलिए ये दोनों ऑप्शन ऑलरेडी रिजेक्टेड है। तो मेरा आंसर क्या होगा, सबसे पहला ऑप्शन एक न्यूटन बटे एक मीटर, ठीक है। हाँ, ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन को जैसे कि पूछा जा सकता है, एक बहुत आसान क्वेश्चन है। तो बोल क्वेश्चन बोल रहा है कि एक घर में पाँच दिनों से जैसे कि हम यूज कर रहे हैं तो उन पाँच दिनों में सौ यूनिट जो है खर्च हो रहे हैं, क्योंकि जैसे कि आपका जो आपके घर में जो भी बिजली का बिल वगैरह आता होगा वो बताता होगा कि आपने दो हज़ार यूनिट्स खर्च किए हैं इस महीने में, सौ यूनिट्स खर्च किए हैं, दस यूनिट्स खर्च किए हैं, जो भी, और जो भी आपका रेट रहे, जैसे कि दस रुपये पर यूनिट, बारह रुपये पर यूनिट, उतना गुने करके आपको बिजली का बिल भरना पड़ता है। तो ठीक उसी तरीके से यहाँ भी दिया हुआ है। तो यहाँ बोल रहा है कि एक घर है जो कि पाँच दिनों में सौ यूनिट्स खर्च करता है, ठीक है, जो भी इक्विपमेंट, जो भी उपकरण उसमें लगे हुए हैं। यदि ऊर्जा को जूल में परिवर्तित किया जाए, ठीक है, तो वो कितना होगा? बहुत आसान है। यहाँ ध्यान रहे, यहाँ यूनिट्स को ऑब्वियसली जो यूनिट्स है वो एक मीटर में शो कर रहे हैं, लेकिन ऑब्वियसली खर्च तो एनर्जी हो रहा है ना, क्योंकि मेरा बिजली का बल्ब जल रहा है, एसी चल रहा है, टीवी चल रहा है, या हम लोग कुछ भी कर रहे, कोई भी इक्विपमेंट बिजली के उपकरण चला रहे हैं, तो उसमें क्या एनर्जी खपत हो रहा है, ऊर्जा खपत हो रहा है। तो उस ऊर्जा खपत को हम लोग यूनिट्स में पढ़ने के लिए उस जो है बिजली के मीटर का उपयोग करते हैं, ठीक है। तो वही चीज ऊर्जा में कितना है वही हमें बताना है कि जैसे यूनिट्स में तो हमें बताया गया कि चलो 100 यूनिट है, है तुमने एक महीने में पाँच दिन में सॉरी खर्च किया है, लेकिन वो 100 यूनिट जो है वो कितना होगा जूल में, मतलब कितना ऊर्जा तुमने खर्च की है, ये चीज हमें जानना है, ठीक है।
तो अभी हमने एक चीज डिसाइड किया था, अभी निकाला था, एक किलोवाट आवर बराबर कितना होता है, three point six times ten to the power six joule, ठीक है। एक किलोवाट आवर यानी एक किलोवाट खर्च हुआ कितने घंटे में, एक घंटे में, यानी कि इसको हम लोग क्या बोलते हैं, वन यूनिट। अब आप बेसिक समझिए कि एक यूनिट इतने के बराबर है तो सौ यूनिट कितने के बराबर होगा, बहुत आसान है, ये जूल्स में है। एक यूनिट अगर इतने के बराबर है तो सौ यूनिट किसके होगा, three point six times ten to the power six times ten to the power two. सौ को मैंने ten to the power two लिख दिया, तो यहाँ कितना आ जाएगा, three point six times ten to the power eight joule, ठीक है। अब देखते हैं आंसर है कि नहीं है, फोर्थ वाला three point six times ten to the power eight joule, ठीक है। तो क्वेश्चंस जो इसमें अभी भी आप, अभी तक आपने जो भी क्वेश्चंस देखे वो बहुत ज्यादा कैलकुलेटिव नहीं है, ठीक है। रेयर एक दो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं जो कि कैलकुलेटिव रहे, लेकिन मोस्टली इसी तरह के क्वेश्चंस रहेंगे जिन्हें आप तुरंत तुरंत सॉल्व कर पाए, क्योंकि हमने जब पैटर्न लास्ट क्लास में डिस्कस किया था तो ये भी देखा था कि हमारे पास टाइम कम रहता है, नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा रहता है, तो उसके अकॉर्डिंग हमें बहुत जल्दी जल्दी क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, क्योंकि हमें क्वेश्चंस को वापस रिवाइज भी करना रहता है, ठीक है। अब हाइग्रोमीटर से क्या मेजर किया जाता है, तो देखिए हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर से हम लोग ह्यूमिडिटी को मेजर करते हैं, ठीक। मतलब किसी चीज में कितनी मात्रा है पानी की, उसमें वाटर वेपर का कंटेंट कितना है, उसमें आर्द्रता कितनी है, इस चीज को हम लोग हाइग्रोमीटर से यूज करते हैं, ठीक है। और एक और नाम होता है जो कि फेमिलियर है, जो आपको जानना चाहिए, वो होता है हाइड्रोमीटर, ठीक है। ये है हाइग्रोमीटर, ये है हाइड्रोमीटर। तो जैसा कि नाम दिया हुआ हाइड्रो यानी द्रव्य पदार्थ, तो ये डेंसिटी ऑफ फ्लूइड्स, मतलब कोई द्रव्य कितना घना है, ठीक है, उसकी डेंसिटी निकालने के काम में ये हाइग्रोमीटर का, हाइड्रोमीटर का हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। तो ये चीज हमें बहुत अच्छे से देखना है। अब हीट, हीट को हम लोग पायरोमीटर से भी मेजर कर सकते हैं, ठीक है। हीट को किससे मेजर कर सकते हैं, पायरोमीटर से। मतलब वो जैसे कि मैंने कुछ एक पेन रखा हुआ है, तो इस पेन में का कौन, इस पेन, ये पेन कितना गर्म है कितना ठंडा है, वो चीज कैसे मेजर हो जाएगा, मेरे पायरोमीटर से हो जाएगा। फोर्स, फोर्स मेजर करने का बहुत सारा तरीका है, वेइंग स्केल वगैरह है, ठीक है, और भी चीजें हैं। रेडिएशन विकिरण भी उसी तरह से मेजर हो जाता है, ठीक है। 43, तो अब हमें देखना है कि जैसे कि हम पिछले बार देख रहे थे सबमरीन, सबमरीन कौन सा समुद्री, कौन सा यंत्र जो है समुद्र के स्तर के ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए पनडुब्बी में प्रयोग किया जाता है। जैसे मैं एक एग्जांपल से समझाता हूँ। होता क्या है कि जैसे ये समुद्र का लेवल है, ठीक है, पानी का सबसे ऊपर का लेवल है, तो अब मेरा सबमरीन यहाँ पे है, ठीक है, ये मेरा है सबमरीन। अब ऐसा तो है नहीं मैं किसी बार बार किसी आदमी को भेजूँगा ऊपर देखने के लिए, या सबमरीन को वापस उजाला जाए फिर पाँच मिनट बाद नीचे फिर पाँच मिनट बाद ऊपर, तो इस ये तो पॉसिबल है नहीं। तो इसे क्या किया जाता है, हम लोग एक उपकरण का यूज करते हैं जिसे हम लोग बोलते हैं पेरिस्कोप। तो पेरिस्कोप होता कैसे है, मैं आपको एग्जाम्पल से बता देता हूं कि पेरिस्कोप में क्या होता है। जैसे वो, ठीक है, इस जगह पे और इस जगह पे दोनों जगह दर्पण यानी मिरर्स लगे हुए रहते हैं, ठीक है। और ये मिरर्स कितने एंगल पे रहते हैं, 45 डिग्रीज पे ये मिरर्स रहते हैं, ठीक है। अब होता क्या है कि जैसे मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, ठीक है, मैं सबमरीन के अंदर हूँ, ये इक्विपमेंट है, ये इक्विपमेंट इस तरह से रहता है, ठीक है, इस तरह से देखने के लिए। तो यहाँ पे कोई जो भी व्यक्ति खड़ा है वो क्या करेगा, जो मेरा प्रकाश है वो आया, इस दर्पण से टकराएगा, इस दर्पण से टकराने के बाद यहाँ जाएगा और यहाँ से टकराने के बाद वापस से यहाँ दिखेगा। तो इस तरीके से मेरा जो पेरिस्कोप है वो काम करता है। और हम जैसे कि यहाँ पे, अब यहाँ पे, यहाँ पे जो भी व्यक्ति खड़ा है वो मुझे यहाँ पे आराम से दिख जाएगा इसी पेरिस्कोप की हेल्प से, ठीक है। तो पेरिस्कोप कुछ बहुत बड़ा यंत्र नहीं होता है, बट हाँ मिरर्स का कॉम्बिनेशन इस तरह से होता है कि लाइट हमेशा रिफ्लेक्ट होके यहाँ पे दिख जाए हमें, ठीक है। तो इसी तरह से सबमरीन से क्या होता है, जैसे सबमरीन के अंदर बैठे बैठे बिना पानी के बाहर निकले भी हम लोग ऊपर में क्या है, मतलब कौन सी बोट तैर रही है, कौन सा मछुआरा, कोई भी जो, जो भी चीज हमें देखना है वो हम लोग देख सकते हैं पनडुब्बी के अंदर बैठे ही, ठीक है। तो हाँ, तो यहाँ पे पनडुब्बी के अंदर कौन सा देखा जाता है, तो अभी क्या आंसर होगा यहाँ पे, जैसे हमने देखा पेरिस्कोप। अब एक एक करके देखते हैं कि बाकी के ऑप्शंस क्यों सही नहीं है, ठीक है। ओडोमीटर, तो जैसा आपने देखा है ओडोमीटर ये किसमें यूज होता है, मेरे व्हीकल्स में। तो व्हीकल्स में क्या ये मेजर करता है, डिस्टेंस ट्रेवल्ड, मतलब मेरी गाड़ी ने कितनी दूरी तय की, दस हजार किलोमीटर, बारह हजार किलोमीटर, ये किससे दूरी तय होती है? ये होती है ओडोमीटर से, ठीक है। पायरोमीटर मैंने आपको लास्ट क्लास में ही बताया, इससे क्या हम मेजर करते हैं, किसी भी सब्सटेंस का हीट, ठीक है, वो कितना गर्म है, वो कितना ठंडा है, ये चीज पायरोमीटर से मेजर करते हैं। एपिडोस्कोप जो देखिए एक तरह का ये जो है एक तरह का प्रोजेक्टर होता है, ये एक तरह का सिंपल प्रोजेक्टर होता है। आजकल तो ये यूज होना बंद हो गया, ये पुराने जमाने में यूज होता था। तो ये प्रोजेक्टर क्या करता है कि ओपेक ऑब्जेक्ट, ओपेक और ट्रांसपेरेंट दोनों तरह के वस्तुओं को ये क्या करेगा, देखने में, जैसे कहीं पे किसी पर्दे पे दिखाने में हेल्प करता है, ठीक है। तो उसी को हम लोग एपिडियोस्कोप बोलते हैं, ठीक है। ये चीज याद रखिएगा कि एपिडियोस्कोप क्या है, एक तरह का प्रोजेक्टर है जो कि opaque as well as transparent objects को देखने में मदद करता है। ओपेक ऑब्जेक्ट मतलब उस तरह के ऑब्जेक्ट जिसके आर पार हम लोग नहीं देख सकते, जैसे ये बोर्ड, इस बोर्ड के पीछे क्या है ये हमें नहीं पता है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ओपेक ऑब्जेक्ट हो गया। अब ट्रांसपेरेंट जैसे कि कांच होता है वो एकदम ट्रांसपेरेंट हो गया, या कोई पन्नी हो गई प्लास्टिक की, वो क्या हुआ, एकदम सफेद पन्नी, वो क्या हो गया, ट्रांसपेरेंट हो गया, ठीक है, पारदर्शी जिसे हम लोग बोलते हैं। आ रहा समझ में? तो इसका आंसर क्या होगा, पेरिस्कोप होगा, ठीक। अब which of the following atmospheric pressure, तो जैसे कि पहले हमने बोला एटमॉस्फेरिक प्रेशर कौन मेजर करता है, बैरोमीटर। तो देखिए जो भी चीजें हम पढ़ रहे हैं उसका रिलेशन बिल्कुल ऐसा नहीं कि कुछ हवा में पढ़ाया जा रहा है, ठीक है। तो RRB एनटीपीसी में ये चीज 2021 में पूछा जा चुका है, इसलिए जो भी चीजें हैं, जो भी थ्योरीज है उसको बहुत ही अच्छे से करना है ताकि क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा सा हम बढ़ा सकें, ठीक है। अब ट्रांसमीटर, ट्रांसमीटर क्या है, किसी चीज को रेडियो वेव्स में या सिग्नल के फॉर्म में एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसमिट करने के काम में आता है। ओडोमीटर, अभी जैसा हमने तुरंत डिस्कस किया कि क्या कोई गाड़ी कितनी दूर चला है, दो किलोमीटर तीन किलोमीटर, ये चीज ओडोमीटर यानी डिस्टेंस बताने के काम में आता है। थर्मोमीटर, थर्मोमीटर जब हम जानते हैं क्या, हमारी बॉडी का ताप, या जैसे लैबोरेटरी थर्मोमीटर है तो किसी भी वस्तु का ताप, कोई कितना गर्म है, वो कितना ठंडा है, उसका तापमान कितना है, ये चीज बनाने के काम में कौन आता है, थर्मोमीटर आता है, ठीक है। तो इसका आंसर होगा barometer. Use to see sun, अब सूर्य को देखने के लिए तो स्ट्रोबोस्कोप तो ऑब्वियसली है नहीं, ठीक है, सन मीटर कुछ वैसा होता नहीं है। टेलीस्कोप, टेलीस्कोप जनरली सूर्य को नहीं, कोई दूर का वस्तु, जैसे कि मान लीजिए जैसे एक तरह से मैग्नीफाइंग ग्लास हो गया, या जैसे कि हमें दूर किसी तारे वगैरह को देखना है, कोई गैलेक्सीज को देखना है, उस तरीके से क्या होता है, बड़े बड़े टेलीस्कोप्स होते हैं, साइंटिफिक टेलीस्कोप्स, उसका हम लोग यूज करते हैं। तो टेलीस्कोप का यूज दूर किसी चीज को देखने के लिए, जैसे जो हमसे बहुत दूर है उसको हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे या अपने आंख से देखने के लिए क्या करते हैं, उस चीज का टेलीस्कोप का यूज करते हैं, ठीक है।
तो स्ट्रोबोस्कोप का आपने जैसा कि हमने बताया था, स्ट्रोबोस्कोप क्या करता है, आरपीएम मीटर की तरह एक तरह से काम करता है, मतलब कोई चीज कितनी तेज घूम रहा है, ठीक है, उसका उसकी गति कितनी है, उसकी आरपीएम कितनी है, ये चीज बताने के काम में स्ट्रोबोस्कोप आता है। टेलीस्कोप हमें दूरी बताता है, तो क्या आंसर होगा, हेलियोस्कोप होगा, ठीक है। ये चीज याद रखिएगा कि हेलियोस्कोप से हम सन में जो भी इफेक्ट्स है, जैसे कि आप देखते होंगे नासा या इसरो, हमें जो भी चीज है वो बताते हैं, तो उसे हम लोग हेलिस्कोप से ही जान पाते हैं कि सन में क्या गतिविधि चल रही है। एमीटर, अब एमीटर जैसा कि मैंने अभी थ्योरी पढ़ाते समय डिस्कस किया था कि एमीटर को हमेशा कहाँ लगाया जाता है, सीरीज सर्किट में, तो ये भी ऑप्शन सही है। Should have least electric resistance, मतलब कि अब जैसे कि मान लीजिए ये कोई विद्युत परिपथ है, ठीक है, ये विद्युत परिपथ है, ये मेरा बल्ब है और ये मेरा एमीटर लगा हुआ है, ठीक। तो अब जैसे कि मेरा एमीटर यहाँ पे लगा हुआ है, तो उससे होगा क्या कि जैसे इसके प्रतिरोध बहुत ज्यादा अगर मैं कर देता हूँ, ठीक है, बहुत ज्यादा, तो उसमें क्या होगा, बल्ब जलेगा ही नहीं, ठीक है। तो मेरा फायदा कुछ हुआ नहीं एमीटर का लगाने का। तो इसमें इस तरह से एमीटर को सेट किया जाता है, इस तरीके से उसकी डिजाइनिंग होती है कि उसका प्रतिरोध जो रहे कम से कम रहे। क्यों, हमें प्रतिरोध से मतलब नहीं है, हमें मतलब है कि उससे कितनी बिजली प्रवाहित हो रही है, और अगर बिजली प्रवाहित ही नहीं हो पाएगी तो हम उसे माप ही नहीं पाएंगे। इसलिए इसका रेजिस्टेंस जितना कम हो सके उतना रखा जाता है। मीटर का रेजिस्टेंस हमेशा कम होता है और ये ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी भी कंज्यूम नहीं करना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, रीडिंग सही नहीं आएगा। ये तो उसी तरह से बात हो गया कि जैसे कि मैं थर्मोमीटर का यूज कर रहा हूँ अपना बुखार नापने के लिए, अपने बॉडी का टेम्परेचर नापने के लिए, और जो है most of the heat thermometer ही ले ले, तो ये क्या है, ये गलत रीडिंग शो करेगा, रीडिंग सही शो नहीं करेगा। तो इस केस में क्या होगा, ऑल ऑफ this option होगा। ये चारों, ये तीनों ही प्रॉपर्टीज मेरे एमीटर में रहने चाहिए। एमीटर हमेशा सीरीज में, श्रृंखला में रहना चाहिए, उसका प्रतिरोध कम होना चाहिए और उसकी में जो विद्युत का खिंचाव है, यानी वो जो एनर्जी कंज्यूम कर रहा है, जो इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम कर रहा है, वो बहुत छोटा रहना चाहिए, ठीक है। तो इतना ही था हमारे मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट्स में, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे, ठीक है, फिजिक्स का। और एक चीज़ और कि आपने देखा होगा कि आरआरबी का अभी जो लेटेस्ट शेड्यूल है वो भी निकल चुका है डेट्स का, ठीक है, जैसे कि जूनियर इंजीनियर के लिए या टेक्नीशियंस वगैरह के लिए, एलपी के लिए। तो अभी जैसे एनटीपीसी का फॉर्म भरा ही रहा है। और हाँ, ये जो सीरीज है आपको जेई में भी मदद करेगा, RRB, एलपी, एलपी या जेई वगैरह में, तो इसे ज़रूर नोटिस करें। और अगर आपको लगता है कि जैसे कोई और ऐसा टॉपिक है जो आपको नहीं समझ में आ रहा है फिजिक्स में, या कोई वैसा टॉपिक जो आपको लग रहा है कि प्रॉब्लमेटिक है, ठीक है, या जो आपको पढ़ने की ज़रूरत है, वो हमें प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए, हम लोग उस पर ज़रूर वीडियो बनाएंगे, क्वेश्चंस बना के आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे, ठीक है।
और एनटीपीसी की भी फॉर्म्स अब तो अभी भरा ही रहे हैं तो आरआरबी एएलपी वाले या जो भी उन्होंने जिन्होंने भी आरआरबी का फॉर्म भरा है, ठीक है, जिनके डेट्स और पोस्ट के डेट्स अनाउंस हो गए हैं, वो अपने तैयारी शुरू कर दे क्योंकि दिसंबर में एग्जाम है, ठीक है। तो हार्डली इसके लिए भी जो सी बी टी वन होना है, जो एनटीपीसी का है, जैसे ही तेरह या चौदह तारीख को फॉर्म भराना बंद होगा, उसके मुझे लग रहा है कि इसका एग्ज़ाम भी जनवरी के आसपास ले लिया जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास टाइम कम है, एक ही दो महीने हैं, तो हमें हमेशा कंसिस्टेंसी रखना है पढ़ने के लिए, ठीक है। पढ़ाई में हमेशा कंसिस्टेंसी रखिए और इसी तरीके से, ठीक है, डिवोशनली पढ़ते रहिए। Okay, thank you.